गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। हम लोग lucent ऑब्जेक्टिव से पॉलिटी का प्रैक्टिस सेट लगा रहे थे। इसमें आज चैप्टर 11 है जो मूल क-, मूल अधिकार है। तो मूल अधिकार से संबंधित सारे क्वेश्चन हम लोग यहाँ देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और साथ ही जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो यह संविधान के भाग 3 में वर्णित है। भारत के संविधान का भाग 3 किससे संबंधित है? तो यह मूल अधिकारों से संबंधित है। मूल अधिकारियों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई थी? तो मूल अधिकार को सबसे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका में मान्यता प्रदान करी गई थी। नेक्स्ट है, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन अनुच्छेद कितने में है? तो यह अनुच्छेद 12 से 35 में है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस भाग को सर्वाधिक अलोको, अलोकित, सॉरी, अलोकित भाग कहा है? तो यह भाग 3 को कहा है। ठीक है, मूल अधिकार मूल कहलाते हैं क्योंकि वे मानव के प्राकृतिक और अप्रतिदेय अधिकार होते हैं, इसीलिए यह मूल कहलाते हैं। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय संविधान के भाग 3 में कुल कितने अनुच्छेदों में मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है? तो यह 24 अनुच्छेदों में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है, प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? तो प्रारंभ में 7 मौलिक अधिकार दिए गए थे। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? तो यह 6 प्राप्त हैं अभी। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मूल संविधान का हिस्सा था। ठीक है, भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है? तो यह है मूल अधिकार परिवर्तनीय है। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व किस पे होता है? तो यह उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों पर होता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो यह राष्ट्रपति कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार निम्न में से किसको जाता है? तो यह सर्वोच्च न्यायालय को प्रदान किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, संविधान में उद्घोषित मौलिक अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है, केवल किसके द्वारा किया जा सकता है? तो संसद के द्वारा किया जा सकता है। भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता में आता है? तो यह मूल अधिकार का परिवर्तन इसमें आता है। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो यह है न्यायपालिका संरक्षक होता है। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों के निलंबन का आदेश कौन दे सकता है? तो यह राष्ट्रपति दे सकता है। मूल अधिकारों पर आवश्यक प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसको है? तो आवश्यक प्रतिबंध जो है संसद लगाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, मौलिक अधिकारों का प्रमुख उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना, ठीक है। मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है तो यह उच्चतम न्यायालय एवं उच्च न्यायालय दोनों को ही प्राप्त है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन सी है? तो यह है राष्ट्रपति। नेक्स्ट आते हैं, भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में वक्तव्य दिया हुआ है, इसमें बताना है कि सही उत्तर कौन सा है। तो इसमें जो सही है देख लेते हैं, यह राज्य कृति के विरुद्ध एक गारंटी है, बिल्कुल सही है। यह संविधान के भाग तीन में सूचित है, तो ये दोनों ही कथन सही है और इसका ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किन पांच अनुच्छेदों में दिया गया है? तो यह आप जानते ही होंगे, अनुच्छेद चौदह से अठारह तक में दिया हुआ है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? तो यह कौन लगाता है? अनुच्छेद चौदह लगाता है। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद या अनुच्छेदों के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में कानून का समान संरक्षण प्रावधानित है? तो यह अनुच्छेद चौदह में है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद सत्रह है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार का निषेध करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। नेक्स्ट है, समानता का अधिकार भारतीयों के लिए सुनिश्चित करता है। क्या सुनिश्चित करता है? तो धार्मिक समानता, आर्थिक समानता और सामाजिक समानता। तो इसमें डी आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी सुनिश्चित करता है। नेक्स्ट पे आते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? तो यह अनुच्छेद 18 के द्वारा प्रदान किए जाते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में पारित अस्पृश्यता अपराध अधिनियम को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो इसे वर्तमान में सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। भारत के संविधान का अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है जिसके, जिसे किसके अधीन वर्गीकृत किया गया है? तो अनुच्छेद पंद्रह किसके अधीन किया गया है? तो इसका समता के अधिकार के अधीन किया गया। चौदह से अठारह समानता का अधिकार है। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन भिन्न वर्ग में आता है? तो इसमें भिन्न वर्ग में अनुच्छेद उन्नीस, ठीक है, क्योंकि चौदह से अठारह तक समानता का अधिकार है और अनुच्छेद उन्नीस से बाईस स्वतंत्रता का अधिकार से संबंधित हो जाता है। नेक्स्ट है, संविधान के अनुच्छेद 26 में धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता पर क्या प्रतिबंध लगाया गया है? तो यह प्रतिबंध इसमें लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य स्वास्थ्य होगा। तो इसमें डी आंसर हो जाएगा वन फोर फाइव, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, ऑप्शन के अनुसार चुनना था इसलिए लोक व्यवस्था, स्वास्थ्य और सदाचार दिया हुआ है तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है चेन्नई राज्य बनाम चंपकम दोयराजन मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिणाम स्वरूप निम्न में से किस मौलिक अधिकार को संशोधित किया गया? तो इसमें भेदभाव के विरुद्ध अधिकार को संशोधित किया गया। नेक्स्ट है भारत में समाचार पत्रों का स्वतंत्र जो मिला है वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो यह संविधान के अनुच्छेद उन्नीस वन क में विशेष रूप से उपबंधित है। नेक्स्ट आते हैं, भारत का संविधान स्पष्ट प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता है, किंतु यह आज़ादी किसमें अंतर्निहित है? तो यह अनुच्छेद किसमें अंतर्निहित है? तो यह अनुच्छेद उन्नीस वन अ में अंतर्निहित है। नेक्स्ट आते हैं, स्वतंत्रता के मूल अधिकार से संबंधित संविधान के अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कितने प्रकार की स्वतंत्रता प्रत्याभूत है? तो इसमें छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो यह 19 से 22 अनुच्छेद में वर्णित है। नेक्स्ट आते हैं, अनुच्छेद 19 में वर्णित स्वतंत्रताएं निम्न में से किसको प्राप्त हैं? तो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है? तो यह कार्यपालिका तथा विधायिका दोनों के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। नेक्स्ट है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा? 19, अनुच्छेद 19 है जो प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में नागरिकों का स्वतंत्रता संबंधी सही अधिकार इनमें से कौन है? तो इनमें से जो है वह है भाषण तथा विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता। नेक्स्ट है, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? तो प्रेस की स्वतंत्रता किस में निहित होगी, सोचिए जरा। तो यह भाषण स्वतंत्र में निहित है। नेक्स्ट आते हैं, निम्न में से कौन मौलिक अधिकार नहीं है? तो हड़ हड़ताल पे जाने का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, बाकी बोलने का अधिकार, व्यवसाय का अधिकार, धर्म का अधिकार, ये सभी है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो यह अनुच्छेद 21 है, ठीक है। निम्न वक्तव्यों पर ध्यान देना है। किसी को राष्ट्रगीत गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, क्योंकि क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि इससे वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की अधिकार का उल्लंघन होगा। इससे अंतःकरण और धर्म के अबाध रूप से आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन होगा, इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा, वन और टू दोनों। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से किन्हें सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है?
तो इसमें डी आंसर हो जाएगा, आवास का अधिकार, विदेश यात्रा का अधिकार, समान कार्य के लिए समान वेतन का अधिकार, तो इन तीनों को ही सर्वोच्च न्यायालय ने दिया है। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय संविधान में प्रदत्त स्वतंत्रता के अधिकार के संबंध में निम्नलिखित कथन कौन सा सत्य नहीं है? ठीक है, तो सत्य नहीं है वो देखना है। तो इसमें है भाषण व अभिव्यक्ति की अबाधित स्वतंत्रता, ये सत्य नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, संविधान के किन अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? तो यह अनुच्छेद कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद तेईस चौबीस। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद चौबीस हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकटमय सेवा में लगाए जाने का प्रतिषेध किया गया है? तो यह चौदह वर्ष से कम के लिए किया गया है। कारखानों अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता है जब तक उसकी आयु कम से कम चौदह वर्ष हो। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय संविधान के अनुसार किसी भी व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार अथवा बंदी किया जाता है, सबसे नज़दीकी मजिस्ट्रेट के समक्ष उसे उपस्थित करना होता है, तो यह 24 घंटे के अंदर उपस्थित करना होता है। नेक्स्ट आते हैं, चौदह वर्ष से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखाने में काम करते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम कर देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन है? तो यह शोषण के विरुद्ध अधिकार का उल्लंघन करता है। नेक्स्ट पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित एवं दंडित नहीं किया जाएगा? तो यह अनुच्छेद 20 में कहा गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, भारतीय संविधान कोई अपराध किए जाने के लिए किसी सामान्य व्यक्ति को जिसे किसी सामान्य विधि के अंतर्गत गिरफ्तार किया गया है, तो निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार प्राप्त प्रदान करता है? कौन सा अधिकार प्रदान करता है? तो इसमें उपयुक्त सभी अधिकार उसे प्राप्त है। गिरफ्तारी का कारण शीघ्रता उससे जानने का अधिकार है, उसे अपनी रुचि के अनुरूप वकील से परामर्श लेने एवं बचाव करने का अधिकार है। गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत किए जाने का उसका अधिकार है। ठीक है, तो इसका डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो संविधान के यह अनुच्छेद 25 से 30 में वर्णित है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है? तो यह धर्म की स्वतंत्रता से इसका संबंध है। नेक्स्ट है, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में संविधान के अंतर्गत क्या सम्मिलित है? तो इसमें धर्म प्रचार करने का अधिकार, सिखों को कृपाण धारण एवं रखने का अधिकार और राज्यों को समाज सुधारक विधि निर्माण करने का अधिकार। ये तीनों ही कथन सही हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना जाता है? तो यह अनुच्छेद 25 के द्वारा माना जाता है। नेक्स्ट है, संविधान द्वारा प्रदत्त धार्मिक अधिकारों पर राज्य किन आधारों पर प्रतिबंध लगा सकता है? तो यह स्वास्थ्य, सदाचार, लोक व्यवस्था, इन सभी पे लगा सकता है। वन टू थ्री तीनों ही हो जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेदों के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति के संरक्षण तथा अपनी पसंद की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना व संचालन के अधिकार को मान्यता प्रदान की गई है? तो यह उनतीस व तीस अनुच्छेद। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं के स्थापित तथा संचालित करने का अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद तीस, ठीक है। नेक्स्ट है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? तो यह अनुच्छेद 25 के द्वारा दिया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? तो यह अनुच्छेद बत्तीस के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं आत्मा की संज्ञा दी थी? तो ये हो जाएगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस को। नेक्स्ट है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन परिस्थितियों में निलंबित हो जाता है? तो यह आपात स्थिति की घोषणा के दौरान, सेना सदस्यों के संबंध में और जब सैनिक विधि लागू हो तब, तो उपयुक्त सभी परिस्थितियों में यह निलंबित हो जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत आता है? तो यह संवैधानिक अधिकार आता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, इसे फिर से देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत परिवर्तित किए जा सकते हैं? ठीक है, तो परिवर्तित किए जा सकते हैं तो ये मौलिक अधिकार को परिवर्तित किए जा सकते हैं, ये अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत ऐसा किया जाता है। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्न में से किसी न्यायालय द्वारा जारी किया जा सकता है? तो न्यायालय द्वारा जारी किया जा सकता है समादेश या जिसको रिट कहते हैं, ठीक है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट याचिका दायर की जा सकती है? तो यह बंदी प्रत्यक्षीकरण को दायर की जा सकती है। कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है? तो यह बंदी प्रत्यक्षीकरण जो है वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है। नेक्स्ट है, विभिन्न प्रकार के समादेश या रिट जिसको कहते हैं जारी करने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय के अतिरिक्त निम्न में से किन न्यायालयों को प्राप्त है?
तो यह राज्य के उच्च न्यायालय को प्राप्त है। बंदी प्रत्यक्षीकरण के अतिरिक्त निम्नलिखित में से किस याचिका को उच्च न्यायालय जारी कर सकता है? तो उच्च न्यायालय उपयुक्त सभी उत्प्रेषण, परमादेश, अधिकार परीक्षा और प्रतिषेध जारी कर सकता है। नेक्स्ट है, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका क्या है? तो यह निरुद्ध व्यक्ति या हितबद्ध व्यक्ति दोनों द्वारा दाखिल की जा सकती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका जारी किया जाता है? तो यह दोषपूर्ण पुलिस नज़रबंदी के स्थिति में जारी किया जा सकता है। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति का अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा जारीकृत परमादेश निम्न में से कौन है? तो यह है बंदी प्रत्यक्षीकरण। निम्न में से किस याचिका का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं? तो इसका मतलब ही हो रहा है हम आदेश देते हैं, तो परमादेश इसमें आंसर हो जाएगा। निम्न समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है? तो यह किसके लिए किया जाता है? तो अधिकार परीक्षा किया जाता है। नेक्स्ट है, व्यक्ति, निगम अथवा अधीनस्थ अधिकरण जिस कार्य को करने के लिए आबद्ध हैं उस कार्य को करने के लिए जारी करने वाले रिट को क्या कहते हैं? तो इसे परमादेश कहते हैं। वह रिट जो भारत में उच्चतम न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति या सार्वजनिक संस्था का आदेश देती है कि वह अपने कर्तव्य का पालन करे, तो वो क्या कहलाती है? तो वो परमादेश कहलाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस लेख के द्वारा किसी सक्षम न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति, निगम या निचली अदालत को कोई ऐसा कार्य करने के लिए आदेश दिया जाता है जो उसकी कर्तव्य सीमा में आता है, जिसको उन्हें पूरा करना चाहिए, तो यह परमादेश के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका को कहा जाता है कि वह यह कार्य करे जो उसे प्राप्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए था, तो ये रिट को क्या कहा जाता है? तो इसे मेंडमस कहा जाता है। ठीक है, इसका आंसर बी हो जाएगा, बी। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, उत्प्रेषण रिट निम्न में से किस आधार पर जारी किए जाते हैं? तो उत्प्रेषण रिट उपयुक्त सभी आधार पर जारी किए जाते हैं। अधिकारिता का अभाव या अधिकारिता से बाहर किए गए कार्य के लिए, नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों का अतिक्रमण होने पर, अभिलेख में प्रत्यक्षतः प्रकट विधिक त्रुटि के आधार पर जारी किए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से किस याचिका के अधीन किसी कर्मचारी को ऐसी कार्रवाई करने से रोका जाता है जिसके लिए सरकारी तौर पर वह हकदार नहीं होता है? तो यह अधिकार परीक्षा के अंतर्गत होता है। न्यायालय द्वारा जारी किए गए परमादेश के माध्यम से न्यायालय किसी व्यक्ति या संस्था को उनके सार्वजनिक दायित्वों तथा कर्तव्यों का पालन करने के लिए जारी किया जाता है। नेक्स्ट है, कौन मूल अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता है? तो यह संपत्ति का अधिकार है जो मूल अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता है। भारत के संविधान के तहत निम्न में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो यह नागरिकता का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। नेक्स्ट आते हैं, संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? तो यह समाप्त किया गया था 1978 में संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा समाप्त किया गया था। संपत्ति का अधिकार क्या है? तो यह एक कानूनी अधिकार है, ठीक है। नेक्स्ट है, चौवालीसवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा किस मौलिक अधिकार को सामान्य वैधानिक अधिकार बना दिया गया? तो यह संपत्ति के अधिकार को बना दिया गया। नेक्स्ट है, संपत्ति के मूल अधिकार को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा समाप्त किया गया? तो यह चौवालीसवें अधिनियम द्वारा समाप्त किया गया। निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो वह है संपत्ति का अधिकार, मौलिक अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? तो यह विधिक अधिकार है, यह एक विधिक अधिकार है। संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो यह अनुच्छेद 300 क के अंतर्गत रखा गया है। भारत के संविधान के अनुसार जो संवैधानिक अधिकार है किंतु मूलभूत अधिकार नहीं है वो कौन सा है? तो वह है संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राज्य कोष से संपोषित कुओं, तालाबों एवं स्नान घाटों का प्रयोग करने से किसी ना, भी नागरिक की वंचित नहीं किया जा सकता है? तो ये अनुच्छेद पंद्रह के तहत ऐसा होता है। नेक्स्ट है, मिलान करना है मौलिक अधिकार और अनुच्छेद दिया हुआ है। समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह में ही है समता का अधिकार। वाक स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस में है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस अनुच्छेद पच्चीस में है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं, मौलिक अधिकार में कौन सी बात की स्वतंत्रता नहीं है? तो यह है हड़ताल करने की आज़ादी नहीं है। नेक्स्ट है, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया है? तो यह केशवानंद भारती वाद, जो बहुत ही फेमस है। किसी न्यायालय अथवा न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट जारी की जाती है? तो यह उत्प्रेषण जारी की जाती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो यह है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त नहीं है। नेक्स्ट है, छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार, यह क्या है? तो यह एक मूल अधिकार है। समानता का अधिकार संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किसके अंतर्गत दिया हुआ है? तो यह अनुच्छेद चौदह, पंद्रह और सोलह के अंतर्गत दिया हुआ है। नेक्स्ट पे आते हैं, संविधान के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश जारी करने का अधिकार किसमें निहित है? तो यह उच्च या उच्च दोनों में, मतलब उच्च तथा उच्चतम न्यायालय दोनों में निहित है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? तो इसमें संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, परमादेश याचिका का क्या अर्थ होता है? तो इसका अर्थ होता है हम आदेश देते हैं। नेक्स्ट है, अनुच्छेद बत्तीस के अधीन सर्वोच्च न्यायालय में किस आधार पर राहत के लिए मना कर सकता है? तो यह मना कर सकता है कि किसी भी मूल अधिकार का उल्लंघन नहीं हुआ है। ठीक है, किसी अर्ध न्यायिक सार्वजनिक अधिकारी को अपनी अनिवार्य कर्तव्य के लिए मजबूर करने के उद्देश्य से उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी की गई रिट क्या होती है? तो यह परमादेश होती है। नेक्स्ट है, संविधान के अनुच्छेद सत्रह और अनुच्छेद अट्ठारह में किसकी व्यवस्था है? तो यह सामाजिक समता की व्यवस्था है। भारत में उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित मामलों में से किसमें माना था कि मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता है? तो यह गोलकनाथ के मामले में माना था। निम्न में से कौन सा भारत के संविधान के मूल अधिकारों का अंश नहीं है? तो यह उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की सहभागिता, यह मूल अधिकारों का अंश नहीं है। नेक्स्ट है, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों के युक्ति युक्त प्रतिबंधों को आरोपित करने की शक्ति किसके पास है? तो यह संसद के पास है। किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? तो यह बंदी प्रत्यक्षीकरण की आवश्यकता होती है। तो चलिए, आपका मूल अधिकार से जितने क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ओके, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और साथ ही जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। ओके।